बारिश के मौसम में किसी भी प्लांट को ग्रो करना और उससे फ्रूट्स को लेना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। अगर मौसम प्लांट के लिए फेवरेबल है तो प्लांट अपने बहुत ही अच्छे ग्रोथ के साथ में आपको अच्छी फ्रूटिंग भी देता है। सो आज टॉपिक में बात करेंगे बारिश के समय में ऐसे कौन-कौन से vegetables के प्लांट्स हैं जिन्हें हम आसानी से लगा सकते हैं और उनसे अच्छी फ्रूटिंग ले सकते हैं। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं bagiya ki abc। फ्रेंड्स, बारिश के समय में आप बहुत ही आसानी से अपने गार्डन के अंदर में आप टेरिस gardening करते हैं या किचन gardening करते हैं, उसमें vegetables प्लांट लगा सकते हैं और उनसे आप सफिशिएंट फ्रूटिंग भी ले सकते हैं। प्लांट एक पूरे सीजन में आपको सफिशिएंट फ्रूटिंग दे सकता है अगर आप कुछ बातों का ध्यान रख के प्लांट को लगाते हैं। सो पहली बात आपको ध्यान रखनी है, प्लांट को लगाने के लिए आपको पॉट का सिलेक्शन बिल्कुल सही करना है। पॉट आपको कम से कम 24 या 30 इंच तक का लेना है। कोशिश करें 30 इंच प्लस का ही पॉट लें। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको प्लांट सफिशिएंट फ्रूटिंग करके देगा। फ्लावर्स आएंगे तो फ्रूट्स में भी कन्वर्ट होंगे। कई बार लोगों की शिकायत रहती है कि मेरे प्लांट पर फ्रूट्स नहीं आ रहे हैं, फ्लावर्स आ रहे हैं तो गिर जा रहे हैं, तो उसके पीछे रीज़न होता है पॉट सही सिलेक्ट नहीं किया जाता है। तो आपको एक बिग साइज़ का पॉट लेना है, तो कोशिश करें 30 इंच या 30 इंच प्लस अगर पॉट लेते हैं तो और भी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। दूसरा आपको काम करना है, प्लांट की जो सॉइल आप तैयार कर रहे हैं वो वेल ड्रेन होनी चाहिए। आपको ऐसी मिट्टी तैयार करना है जिसके अंदर में पानी ज़्यादा नहीं रुके। अगर सॉइल वेल ड्रेन रहेगी और थोड़ी सी पोरस रहेगी तो रूट्स का ग्रोथ जल्दी होगा, तो आपको बहुत जल्दी फ्रूटिंग मिलेगी। सॉइल बनाने के लिए आप इसमें 30% कंपोस्ट, 30% सैंड, 30% के आसपास सॉइल और इसके साथ में थोड़ी सूखी पत्तियां वगैरह मिला के बना सकते हैं। फ्रेंड्स, तीसरी बात आपको ध्यान रखनी है, आपको प्लांट को प्रॉपर सनलाइट में रखना है। बारिश के समय में सूरज थोड़ा सा कम निकलता है, धूप थोड़ा सा कम निकलती है। ऐसे में प्लांट अगर डार्क एरिया में रहेंगे या प्रॉपर सनलाइट नहीं मिलेगी तो फ्लावर्स तो आएंगे लेकिन फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं होंगे। इसलिए आपको प्लांट का प्लेसमेंट सही तरीके से करना है। बहुत सारे लोगों की शिकायत रहती है कि मेरे प्लांट पे फ्लावर्स आ रहे हैं लेकिन फ्रूट्स नहीं आ रहे हैं, तो उसके पीछे ये भी एक रीज़न होता है कि प्लांट को सही तरीके से सनलाइट नहीं मिल पाती है, इसलिए प्लांट आपका फ्लावरिंग नहीं करता है या फ्लावर्स फ्रूट में कन्वर्ट नहीं होते हैं। चौथी बात आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड्स, प्लांट्स पे पेस्ट का अटैक बारिश के समय में बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे में प्लांट के लिए आपको प्रिवेंशन के तौर पे कुछ ना कुछ पेस्टिसाइड अप्लाई करते रहना है। बारिश के समय में आप अपने प्लांट्स के ऊपर में ऑर्गेनिक बेसिस पे पेस्टिसाइड भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप केमिकल यूज़ करते हैं तो उसे भी कर सकते हैं, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है कि प्लांट्स के ऊपर में अगर आप केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं तो पॉलिनेटर्स की कमी होने के कारण आपको फ्रूटिंग कम मिल सकती है। तो इसलिए आप ऑर्गेनिक बेसिस पे जाएँ, जो कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। रिसेंटली मैंने नीम का एक पेस्टिसाइड जो कि ऑर्गेनिक बेसिस में कैसे तैयार करना है इसके बारे में बताया है। इसका लिंक मैं एंड पे दे दूंगा, आप उसे देख सकते हैं और वहां से सीख सकते हैं एक बहुत अच्छा पेस्टिसाइड तैयार करना और उसे अपने प्लांट्स पे अप्लाई भी कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, प्लांट पे अच्छी फ्रूटिंग लेने के लिए, अच्छी पैदावार लेने के लिए आपको वन जी, टू जी और थ्री जी कटिंग करना है। जब पौधा आपका करीब पाँच इंच छः इंच के आसपास का हो, जिसमें दो से तीन नोड हो, तो आपको पहली उसमें कटिंग कर देनी है, टिप एरिया से कट कर देना है। इसके बाद जो सेकंड जनरेशन की ब्रांच निकलती हैं और जो थर्ड जनरेशन की ब्रांच निकलती हैं, उसके बाद में इन सभी की आपको टिप को कट करना है। इससे आपका प्लांट बहुत अच्छा घना हो जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूटिंग मिलेगी। इसके साथ में फ्रेंड्स, जो पॉटिंग सॉइल है, पॉट का साइज़ है और इसके साथ में सनलाइट और पेस्ट के ऊपर में कंट्रोल, ये सारी चीज़ें भी प्लांट के ऊपर में अच्छी फ्लावरिंग और अच्छी फ्रूटिंग के लिए जिम्मेदार हैं। तो इन सभी को ध्यान में रखने के बाद में आपको पांचवा काम प्लांट के ऊपर में one G, two G, three G cutting करना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। बारिश के समय में अगर बारिश कभी भी रुक जाती है, दो से तीन दिन का, चार दिन का गैप आ जाता है, बीच में बारिश नहीं हो रही है, तो ऐसे में आपको प्लांट की सॉइल अगर ड्राई दिख रही है तो उसमें वाटरिंग करना ज़रूरी है। कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं होता, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बारिश के समय में नमी अच्छी रहती है, लेकिन अगर धूप तेज़ रहेगी तो कितनी भी अच्छी नमी हो, सॉइल ड्राई हो जाती है। तो आपको सॉइल के अंदर में नमी को बना के रखना है, तो आपको पानी हमेशा देना है अगर बारिश नहीं हो रही है, बारिश रुक रही है। इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, बारिश का पानी स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी बारिश नहीं हो रही है तो सॉइल के अंदर में बारिश का पानी अप्लाई कर सकते हैं। इससे प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी एक जैसी बनी रहती है। कभी भी टैप वाटर का यूज़ नहीं करना है, इससे प्लांट की ग्रोथ थोड़ी सी रुक सकती है। सो फ्रेंड्स, अब बात करेंगे कौन-कौन सी ऐसी vegetables हैं जिन्हें हम आसानी से ग्रो कर सकते हैं बारिश के मौसम में। सो यहाँ पे मैं पांच अलग-अलग vegetables लेके आया हूँ लोकल शीट शॉप से, जो कि बीस रुपए में एक आई है। और ये शीट्स मैं मेरी चॉइस से लेके आया हूँ, मुझे जो लगाना है आप अपनी चॉइस से जो भी आपको पसंद हो आप ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लेके आया हूँ भिंडी, इसे भी आसानी से ग्रो किया जा सकता है किसी भी चौबीस इंच तक के गमले में। ये है लौकी, जो कि आराम से तीस इंच के पॉट में ग्रो हो जाएगा और अच्छी फ्रूटिंग भी देगा। बीस से पच्चीस फ्रूट्स आपको कम से कम मिल जाएंगे एक प्लांट से, तो दो प्लांट कम से कम लगाइए। देन इसके बाद में है गिलकी, ये भी बहुत अच्छी फ्रूटिंग करता है, तो इसे आप दो से तीन लगाइए। नेक्स्ट है करेला, इसकी भी चार से पाँच ज़रूर लगाइए, क्योंकि एक प्लांट के अंदर में आपको कम से कम बीस पच्चीस ही मिल पाएंगे। तो आप अच्छा फ्रूटिंग चाहते हैं तो इसकी ज़्यादा क्वांटिटी लगाइए। नेक्स्ट है बैगन, बैगन तीन से चार वैरायटी में आता है, ग्रीन वाले, वाइट वाले, ब्लैक वाले, तो आप जो भी खाना पसंद करते हैं वो लगा सकते हैं। तो ये मैं अपनी चॉइस से लेके आया हूँ। इसके अलावा और भी बहुत सारी हैं जो कि आप ग्रो कर सकते हैं इन बारिश के समय में, जैसे कि खीरा, मूली, मूली वेल ड्रेन सॉइल के अंदर में लगता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। सेमी, बरबटी, बीन्स, मिर्च, धनिया, टमाटर, पालक, कद्दू, प्याज, गोभी, फूल गोभी और साथ में पत्ता गोभी, दोनों आप लगा सकते हैं, गाजर लगा सकते हैं। तो ये सारी ऐसी सब्जियां हैं जो कि आप आराम से ग्रो कर सकते हैं बारिश के समय में।
ये सीड्स मैं जब जर्मिनेट करूँगा तो इनके मैं आपको वीडियोस भी देने वाला हूँ, सीड जर्मिनेशन से लेके प्लांट के रेडी होने फिर आगे फ्रूटिंग के भी रिस्पेक्टिवली मैं आगे देता रहूँगा। सो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक मैं यहीं पे इस इन्फॉर्मेशन के साथ में वाइंड अप कर रहा हूँ। ये टॉपिक आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर करें। टिल then के लिए friends, bye bye, thank you, happy gardening.